हैलो प्रेंड्स वेलकम टो अपूस कीचेन आज का रेसिपी एक पेंगोली फेमस स्वीट डिस लैंग्चा बना के दिखाऊंगे मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट किजिए और सस्क्राइब करना ना भूले लैंग्चा बनाने के लिए यह सब इंग्रिय यह हो मैट है ले वीडियो में देखके रखा आप लोग दिख सकतह हैं, इस फाइल में देखके रखा देख सकते हैं, यह 100 ग्राम लिए यह हो मैड है दुनों कशह मइडम और दो चमच मार्टता लियो और फ्राइन के लिए घुबaspe • कफ ऐसपट सबड़ ही मृड आट करक सुगर शिरफ बनाने के लिए रख दिया। सुगर शिरफ में जो पाउडर करके लाइची रखा। फ्लेवर के लिए मैं आड कर दिया। जो पनीद लिया। उपहले मल के एकदम सॉप्ट बना लोगी। ऐसे अच्छी तरह से मैस करना पड़ेगा। अच्छी तरह से माल के एकदम सॉप्ट बनाने का। अच्छी तरह से माल के हो गया। अच्छी तरह से पनीद के साथ मिक्स करूंगे पहले। पनीद के साथ अच्छी तरह से मीक्स करूंगे पहले। आच्छी तरह से मिलाया। सॉप्ट हो गया। इसके लिए थोड़ा सा माईदा में यूज करूंगे। कर दो चमच लिया करें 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 कि पहले हाफ स्पून को मिक्स करते लिखुँंगी थोड़ा सा पानी बानी लागें को तो यह आठ करने का नहीं करने का और अच्छी तरह से मिक्स कर लेने का अच्छी तरह से मलके हो गया अधा चमची में मैदा यूज किया उसमें पार्फेक्ट हो गया अब चोटा चोटा हिस्सा लिखें लेंग्चा का कर दोंगी आप लोग को साइट जाहिए ऐसे कर सकते हैं एक खाने में बहुत स्वाधिस्ट होता है ऐसे सारा बना लूँगी सुगा सिरफ रेडियो हो गया फ्राइंग कर लिए ओयल बागी यूज कर सकते हैं मैं ओयल ही यूज कर रहो सारे लेंग्चे बना के तियर कर लिया अभी फ्राइंग करूंगी ऐल गरम हो गया अभी फ्राइंग के लिए डब देते हैं लो फ्लेम में पलट पलट के अच्छी तरह से फ्राइ कर लेने का बहुत सब्ट रहता है इसलिए एक साइड होने को बादी पलट लेने का पलट पलट के फ्राइ करके हो गया और शुगर सिरफ में आड़ कर देती हो और 45 मिनिट्स रखने को बन रिक्तम सब्ट हो जाएगा लेंग्चा और बहुत स्वाधिस्ट बनता है अब कर लेती हो गया अब यह बावल में सब्सक्राइब कर लेती हो इसे फ्राइ करके सुगर सिरफ में डिप करके रख दिया अब 45 मिनिट्स बाद आप लोग को दिखा तिए लेंग्चा रेडी हो गया अभी मैं बाउल में सर्व कर लेती हूँ पेस्टी लेंग्चा बनके रेडी हो गया आप लोग बनाईए आप लोग कोनु भब मेरे साथ स्यार कीजिए मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, स्यार, कॉमेंट कीजिए और सस्क्राइब करना ना भूले